फर्सबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाए इस खबर के प्रायजक है दी अध्यन स्कूल शताब दिनगर मेरट नमस्कार मैं हूँ रेवी शर्म और आप देखें फर्सबाइटाटिवी बीत दीवस कोरोना से के सब्सक्राइब की मौत हो गई यहां बात मौत के ने उसकी वज़ार सरकारी सिस्थम की है कोरोना हुआ तो मौत भी हो सकती है लेकि यदि इलाज के अभाव में हो तो यह बेहत कंभेतत है विज़ेगर का सैंपल तिन दिन पहले लिया रेटन लेकिन रिपोर्ट मौत के बता ही समील अशाना उसमें वे उनकी पत्मी ने कोरोना के थिल लेकिन उन्हें घर बेज़ दिया गया कल्पना कर रूह काँ जाती है कि रद्धंपती मेडियल कॉलिज से घर तक करीब 10 से जादे किलियोमेटर का फासला पैदल देया वह भी तब जब कि सांस बराबर उखड रही थी और दिलो दिमाग पर यह ख़व बराबर कायम था कि उन्हें कोरोना भुआ है कंभीर बात यह भी है कि मुख्यमंत्र योगी आधितेनाथी जितना संजीतकी से कुरोनों के खिलाब ख़ड़े हुआ है उनका सरकारी सिस्टम उतना ही लापरवा वे बेपरभा बना हुआ है मेरिट में विजय दर्की मौद की पुष्टी और उससे पहले करोनों के कारणों की मौद तमाम सरकारी दावे पर दिखावे अब सरों का लंबा चोड़ा काफिला सीमो डाक्टर राजकुमार वे मेडिकल प्राचारे डाक्टर आर्सी गुपता के वीच रियारी गोल्ड जंग के मुँपर करारता मचा है हालत यह है कि जग देश वे दुनिया करोना के प्रकोप के सामने तराही तराही कर रहे है जे मेडार पत पत बैठे इन दोनों के बीच कोई तालमेल नहीं है आपसे तालमेल की कमी का ही असर है कि बीते दीवस यहां सीमो से जुड़े जिला सर्विलान सदीकारी डाक्टर विश्वास जिली में सब कुछ सामने होने की बात कर रहे थे वहीं मेडिकल कॉलिज में दिन में ही तीन संदीज लोगों की मौत हो चुकी थे इन मौतों का नहीं तो सीमों को पता था और नहीं जिला सर्विलान सदीकारी अब पहले बात करते हैं मिजगर की केसरगा निवासी पासट वर्सी मिजगर करीब पिछले साथ दिन से कोरोना के लक्षण पाने पर इलाज के लिए देवतर भटक रहे थे सभी जगे फोन किये लेकिन कोई नतिजा नहीं निकला खुद जैसे तैसे अपनी पत्नी सुसमा को लेकर मेडिकल कॉलिज पहुँच गया लेकिन उन्ह करीब 10-11 किलोमेटर की दूरी पैदल पार कर दी कोई इसके अगले जब तबिया चाले भी गई तो खुद ही एंब्लेंस पुला का मेडिकल कॉलिज पहुँच गये कल साम उनकी मौत की जनकरी है उन पर उनके पुत्र करती गई मौत के बाद तक भी कुरान के पुष्टी ने हुने वे शवन देने कारों पुत्र वे भांजा घर पर आ गये है इससे पहले भांजे राजन ने एक वीडियो बना कर सरकारी इंतिजामात की पोल खुल दी थी आ आरके पुरम इस्थित उनके परीजनों को भी कवर कर लिया गया और आइस विसलिशन के लिए एम्बुलेंस द्वारा भीजा जा रहा है गंभीर बात यह भी है कि राजन ने बीते दिवस यह रोप भी लगाय था कि विजगर के प्रॉसी भी करोना लक्षान पाते हुए बीते दिवस मेटिकल कॉलिज महचे थे लेकि उन्हे भी घर का रास्ता दिखा दिखा दिया गया यहां फर्स बाइट सवाल करता है क्या इस तरह कोरोना से जंग लड़ी जा रही है क्या इसी तरह लोग की तरह जान की परवा की जा रही है क्या इस सर्कारी सिस् Color का फेलि crash छाना चाहिए क्या इन लोगों के खिलाब गहर इरादतन हत्या का मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए? यह वो सवाल है जितका जवाब अब जेमेदार बदो बर बैठे नोकर साथ को देना होगा विजय की मौत सरकारी सिस्टम का पहला मामला नहीं है इससे पहले भी मेरट में कई मामले हुआ है मसलन कई बार फोन के बाद भी दो बंटे तक डिफेंस एंगलेव के यूवक को बाहर साथ पर आकर इंचार करना पड़ा CMO ओफिस में संक्रमित PPE किट ऐसे ही रखा जाना गरवति संक्रमित महिला के 90 पच्चे को परीजनों को सौक देना प्राचारे वा CMO के भी ताल मेल का अभाव होना ऐसे में यह सवाल में उटना लाजमी है कि आखिर आइसलेशन वार्ट से लोग क्यूं भाग रहे हैं थुआ क्यूं भागना चाह रहे हैं हाल ही में मेडिकल कॉलिज से नो लोग भाव निक लेते हैं बाद में पुलिस हरकत में आई तो सभी वापस लोटे हैं झाल झाल